हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आपको एक्सरसाइज 10.4 कराने जा रही हूँ। These are some word problems. बहुत ध्यान से सुनेंगे बेटा, आपको ये नहीं पता चलता एग्जाम में कि कहाँ प्लस करना है, कहाँ माइनस करना है, कहाँ मल्टीप्लाई करना है। तो बहुत ध्यान से सुनेंगे तो आपको ये पता चलेगा कि हमें कब प्लस, कब माइनस या कब कुछ एडिशन या सब डिवाइड या मल्टीप्लाई करना है। फर्स्ट वर्ड प्रॉब्लम है आपकी, Honey bought a pair of jeans for rupees four twenty five. Honey लेकर आया एक जीन्स, पेयर ऑफ जीन्स लेकर के आया, एंड अ मैचिंग टॉप, और उससे मैचिंग का की एक टॉप लेकर के आई है two hundred sixty five point seventy rupees की। How much did she spend in all, कितना कुल मिला के उसने स्पेंड किया, मीन्स खर्च किया। तो खर्च किया तो बेटा उसने जो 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 अलग अलग खर्च किया होगा वो हम प्लस कर देंगे, ठीक है ना। तो हम इन दोनों को प्लस कर देंगे। स्टेटमेंट भी इजी ही है आपकी। Honey bought a pair of jeans for, ये पूरी स्टेटमेंट हो जाएगी 425 के लिए। फिर अब हनी का दोबारा स्टेटमेंट अगर जब हम लिखेंगे तो हम हनी बा, नाम बार बार नहीं लिखेंगे, हम लिखेंगे she she bought a matching top. बार बार हमें हनी नहीं लिखना है, ठीक है। एक बार तो हम हनी लिख देंगे, Honey bought a pair of jeans for rupees four twenty five. फिर हम लिखेंगे she bought a matching top for, वैसे हनी की ही बात हो रही है तो आप शी नहीं लिखेंगे, कोई बात नहीं। फिर आंसर स्टेटमेंट में हम शी लगा देंगे, ठीक है students. She bought a matching top for, फिर हम इसको ऐड कर देंगे, ठीक है। ऐड इजी है इसका, जीरो में जीरो प्लस किया जीरो आ गया, यहाँ सेवन आ जाएगा, फाइव प्लस फाइव टेन हो जाएगा, टेन का जीरो यहाँ पे और वन कैरी, सिक्स में टू प्लस किया एट और वन प्लस किया नाइन, फोर में टू प्लस किया, रुपीज का साइन लगाना नहीं भूलना है, ठीक है बेटा। Now come to the next question. Nisha's mother bought vegetable for rupees one hundred sixty seven rupees. Nisha की मम्मी, निशाज मदर मतलब निशा की मम्मी लेकर आई हैं वेजिटेबल्स 167 रुपीज़ की और फ्रूट्स लेकर के आई हैं वो 235 की और पल्सेस लेकर आई हैं वो 184.50 रुपीज़ की। तो फिर वही सेम ही क्वेश्चन है, how much did she spend in all, कितना उन्होंने स्पेंड किया। इसमें दो चीज़ पे स्पेंड किया था, इसमें तीन चीज़ों पे स्पेंड किया, बस यही अंतर है। स्टेटमेंट भी लगभग सेम ही रहेगी। Nisha's mother bought vegetable for, आ जाएगी फर्स्ट स्टेटमेंट आपकी। सेकंड है she bought fruits for, fruits इतने के लाए, she bought pulses for 184, she spend in all. तो इसमें भी हम ऐड ही करना है क्योंकि स्पेंड इन ऑल टोटल खर्चा पूछा है इसमें। फाइव प्लस फाइव टेन हो गया, वन हम कैरी दे देंगे एंड पॉइंट के नीचे पॉइंट आ गया। सेवन और वन एट, एट और फाइव थर्टीन, थर्टीन और फोर सेवनटीन, ठीक है। सेवनटीन का हम वन कैरी दे देंगे, वन कैरी दिया, सिक्स और वन सेवन, सेवन और थ्री टेन, टेन में एट प्लस करना आसान है, एटीन हो गया, एटीन का वन कैरी जाएगा, फाइव, ठीक है students. Now she spend in all rupees five hundred eighty seven point zero rupees. ये आपके डिवाइड के सम थे, इनकी ऑलरेडी वीडियो बन चुकी है बेटा। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका third. Jeevan bought a toy for his sister. Jeevan एक टॉय लेकर के आया है अपनी सिस्टर के लिए इतने रुपए का, एटीन पॉइंट फिफ्टी रुपीज़ का। He gave, उसने दिए twenty rupees to the shopkeeper, उसने शॉपकीपर को ट्वेंटी रुपीज़ दिए हैं। तो बेटा आप जो चीज़ खरीदते हो, जितने पैसे की आप चीज़ खरीदते हो और जितने पैसे आप देते हो उनको माइनस करते हैं हम, तब आता है कि how much money did he get back. मान लीजिए आपने फाइव रुपीज़ की रुपीज़ का नोट दिया और आपने थ्री रुपीज़ का सामान लिया, तो आपको कितने पैसे वापस मिलेंगे? तो हम माइनस करेंगे, माइनस करके आया टू, टू रुपीज़ आपको वापस मिलेंगे। यही यहाँ पे भी करना है, आपको ट्वेंटी रुपीज़ में से eighteen point fifty rupees minus करना है। स्टेटमेंट भी इजी है। Jeevan gave to the shopkeeper, Jeevan ने दिया शॉपकीपर को क्या, ट्वेंटी रुपीज नोट, ठीक है, ट्वेंटी रुपीज दिए उसने। He bought a toy for, वो टॉय कितने का खरीदा था उसने, एटीन पॉइंट फिफ्टी का, तो कितने पैसे वापस मिलेंगे उसे, वन रुपीज फिफ्टी पैसे माइनस कर देंगे हम। ये तो जीरो में से जीरो माइनस होकर जीरो आ जाएगा। अब ये जीरो इससे कैरी लेगा और ये टू से कैरी लेगा, ठीक है, तो टू तो वन बन गया बेटा, इस जीरो ने आगे कैरी दिया इसलिए ये जीरो नाइन बनेगा, इस जीरो ने किसी को कैरी नहीं दिया तो ये जीरो टेन बनेगा। ठीक है, नाउ नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट आपकी मल्टीप्लाई की क्वेश्चंस हैं। If a one box of apples cost, अगर एक एप्पल के बॉक्स की कॉस्ट है ninety eight point forty two rupees, तो फिर क्वेश्चन है बेटा, how much will Anya Anya have to pay if she buys eight such boxes. Anya को कितने पे करने पड़ेंगे ऐसे ही एट बॉक्सेस के खरीदने के लिए, कितने पैसे उसे पे करने पड़ेंगे। तो वन बॉक्स की कॉस्ट दे रखी है आपको 98, वन बॉक्स की कॉस्ट दे रखी है आपको 98.42 रुपीज और आपसे एट बॉक्सेस की पूछी है, तो एट बॉक्सेस की पूछी है तो हम क्या करेंगे, एट बॉक्स एक की दे रखी है, एट की पूछी है, तो दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो एट की आ जाएगा। ठीक है, if a toy cost, next question है, स्टेटमेंट भी इजी ही है इसकी, मैं एक साथ बताती हूँ आपको। If a toy cost rupees ninety five point fifty rupees, find the cost of five such toys. Same यही वाला क्वेश्चन है, दोनों सेम क्वेश्चन है। एक टॉय की कॉस्ट दे रखी है और आपसे फाइव टॉयज की कॉस्ट पूछी है, यहाँ भी यही है, यहाँ पे one apple, one box of apple की कॉस्ट दे रखी है और एट बॉक्सेस की कॉस्ट पूछी है। तो बेटा कभी भी वन की वैल्यू दे रखी है और ज्यादा की पूछी है तो हम क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं। ये बात हमेशा याद रखनी है, कभी भी वन की वैल्यू दे रखी है और ज्यादा की निकालनी है तो हमें मल्टीप्लाई करना, और खासकर बहुत ज्यादा की, क्योंकि एट बार इनको प्लस तो करेंगे नहीं हम, तो क्या कर देंगे, एट से मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक है, स्टेटमेंट भी इजी ही है इनकी, दो ही स्टेटमेंट बनेगी। Cost of one box of apples rupees ninety eight point forty two, Anya have to pay for eight boxes, eight boxes multiply कर देंगे, आंसर आ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है आपका fifth question, if a toy cost rupees ninety five point fifty, find the cost of five such toys. ऐसे ही फाइव सच टॉयज के, के लिए हम क्या करें, मल्टीप्लाई कर देंगे फाइव के लिए। Cost of a toy ninety five point fifty, cost of five toys ninety five fifty multiply by five. ठीक है, इसके आंसर्स हो गए हैं बेटा ये। इसको मल्टीप्लाई करके आया seven hundred eighty seven point thirty six. You can check your answers. इसको आंसर मल्टीप्लाई करके आया four hundred seventy seven point fifty. ठीक है बेटा। नेक्स्ट आपका लास्ट क्वेश्चन बिल्कुल डिफरेंट है ये। If six towels cost rupees three hundred sixty point thirty six, अगर सिक्स टॉवल की कॉस्ट इतनी है तो what is the cost of each towel. Each का मतलब मैथ्स में वन होता है। अगर छः सिक्स टॉवल की कॉस्ट इतनी है तो वन टॉवल की कॉस्ट कितनी होगी। इन दोनों का अपोजिट है ये क्वेश्चन। सिक्स टॉवल की कॉस्ट दे रखी है और आपसे वन टॉवल की पूछी है। यहाँ पे उल्टा था, यहाँ वन की वैल्यू दे रखी थी और फाइव की पूछी थी। वन की वैल्यू दे रखी थी, आठ की पूछी थी, तो सिक्स की दी है, सिक्स की दी है और वन की पूछी है। इसमें वन की दी थी, इसमें वन की पूछी है, तो वन की कॉस्ट, वन की वैल्यू निकालने के लिए बी रिमेंबर हम डिवाइड करते हैं। वन की दी है ज्यादा की निकालने के लिए मल्टीप्लाई, वन की निकालनी है तो डिवाइड। ठीक है स्टूडेंट्स, और इसका डिवाइड थोड़ा सा आपके स्टैंडर्ड से डिफिकल्ट है, तो इसकी स्टेटमेंट है cost of six towels is equal to rupees three hundred sixty point thirty six और cost of each means one towel हम सिक्सेस को डिवाइड कर देंगे। डिवाइड बेटा डिफरेंट है, बिल्कुल फिफ्थ क्लास के लेवल का है ये डिवाइड, तो आप बस इसको कॉपी कर लो। सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स और जीरो लगेंगे, अगेन दोबारा सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, आप बस इसको कॉपी कर लीजिए। ठीक है, ओके, थैंक यू स्टूडेंट्स।